Jammu Kashmir में आतंकियों ने एक बार फिर से सेना को चुनौती दी है। यहां बीते कुछ महीने में आतंकी वारदातें बढ़ गई हैं। ये दहशतगर्त घाटी के अमन चैन को खत्म करना चाहते हैं। Jammu Kashmir के डोडा जिले के देसा वन क्षेत्र में सोमवार को आतंकियों के साथ फिर से मुठभेड़ हुई। एनकाउंटर के दौरान एक अधिकारी समेत चार जवान घायल हुए थे, जिन्हें फौरन अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन इलाज के दौरान चारों जवानों की मौत हो गई। बताया जा रहा है कि एक सीक्रेट इनपुट के बाद सेना और जम्मू कश्मीर पुलिस के जवानों ने इलाके में सर्च ऑपरेशन चलाया था। इसी दौरान जंगल में अचानक फायरिंग होने लगी। सेना के जवानों ने फायरिंग का मुंहतोड़ जवाब दिया, मगर अंधेरा और घना जंगल होने के कारण आतंकी भागने में कामयाब हुए। सुरक्षा बलों ने इलाके में अभी भी घेराबंदी कर रखी है। घटनास्थल पर अतिरिक्त सुरक्षा बलों को भी भेज दिया गया है। अधिकारियों ने बताया कि मुठभेड़ तब शुरू हुई जब राष्ट्रीय राइफल्स और जम्मू कश्मीर पुलिस के विशेष अभियान समूह के जवानों ने शाम करीब सात बजकर पैंतालीस मिनट देसावंग क्षेत्र के धारी कोटे उरारबागी में संयुक्त घेराबंदी और तलाशी अभियान शुरू किया। सेना की व्हाइट नाइट कोर ने एक्स पर पोस्ट किया कि विशिष्ट खुफिया सूचनाओं के आधार पर सेना और पुलिस की ओर से डोडा के उत्तर में समान क्षेत्र में एक संयुक्त अभियान जारी था। रात के लगभग नौ बजे आतंकियों से संपर्क स्थापित हुआ, जिसके बाद भारी गोलाबारी भी हुई। अतिरिक्त सैनिकों को इलाके में भेजा गया। पिछले कुछ हफ्तों में जम्मू क्षेत्र के कई स्थानों पर हुए आतंकी हमलों के बाद सुरक्षा बल हाई अलर्ट पर है। सोलह आर्मी कोर, जिसे व्हाइट नाइट कोर के नाम से भी जाना जाता है, उसने कहा कि अतिरिक्त सैनिकों को डोडा में मुठभेड़ क्षेत्र में भेजा गया है। पूरे इलाके में सर्च ऑपरेशन जारी है। आतंकवादी संगठन कश्मीर टाइगर्स ने डोडा हमले की जिम्मेदारी ली है। यह संगठन जैश ए मोहम्मद का ही ऑफशूट है, जिसे हाल में ही कठुआ में सेना के काफिले पर हुए हमले की जिम्मेदारी भी ली थी। जिस दिन से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी तीसरी बार पी एम मोदी की शपथ ले रहे थे, उसी दिन आतंकियों ने जम्मू रीजन में पड़ने वाले रियासी इलाके पे हमला किया। यहां पर श्रद्धालुओं से भरी बस में ताबड़तोड़ फायरिंग की गई, जिसमें नौ लोगों की मौत हो गई थी। इसके बाद से लगातार आतंकी हमले जारी हैं। आतंकियों की ओर से नौ से ग्यारह जून के बीच चार हमले किए गए। इसके बाद जुलाई महीने की शुरुआत में आठ जुलाई को कठुआ के बदनोटा इलाके में सेना के गश्ती दल पर भारी हथियारों से लैस आतंकियों के एक समूह ने घात लगाकर हमला किया। हमले में हमारे पांच जवान शहीद हो गए थे। N B T online की रिपोर्ट।